जय हिंद साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने परिवार में। जैसा कि आप देख रहे हैं कि बजट के अंदर घोषणा हुई, लेकिन हम ये नहीं मान पाए कि किस विभाग में कितने पद निकलेंगे। लेकिन अभी हाल ही में पुलिस बजट जो आने वाला है या फिर जो नए पदों की जो घोषणा हुई है वो किस विभाग में आएंगे, उनके संभावित पदों की क्या घोषणा हो सकती है, आखिर पुलिस बजट में क्या भेजा जा रहा है, शिक्षा विभाग किस पदों के लिए तैयारी कर रहा है, कुछ उन बातों पर अपने विचार करते हैं। 5 बड़ी भर्तियां, 50,000 पद खाली, ये तो था 50,000 पद तो खाली है ही, कहां पर है, एक ही विभाग में है। लेकिन अभी जो घोषणा हुई है वो कितनी हुई है, 70,000 पदों की घोषणा जो की है, पदों की घोषणा नई सरकार के द्वारा की गई है 2024 के। तो यानी हम ये कह सकते हैं कि 2024 प्रत्येक युवा वर्ग जो है उनके लिए एक सुनहरे भविष्य को तय करता है। लेकिन उस सुनहरे भविष्य के लिए क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, मैं कुछ उन विद्यार्थियों के आपको आत्मविश्वास को दिखाना चाहूंगा जो एकदम तो चरमो उत्कर्ष पर था, फिर वहीं से वो डाउनफॉल पर आ गया। तो आइए बात करते हैं कौन कौन से पदों पर भर्तियां होगी और पुलिस विभाग में क्या सब इंस्पेक्टर की या महिला SI की, कांस्टेबल की नई भर्तियां हैं, या शिक्षा विभाग में अपने बात करें या एलडीसी भर्ती की बात करें। तो आइए एक बार इस वीडियो को विस्तृत से आप देखें और उसके बाद आप बताएं कि हमारे पास में अभी जो है एक ये ट्वीट जो है बार बार जो वायरल हो रहा था, जिसमें लिखा जा रहा है कि आरपीएससी 1stgrade 6000 पदों पर, आरपीएससी सेकंड। पहले भी एक वीडियो हमने बनाया और उसमें हमने अनुमानित की 17,000 जो है 1stgrade व्याख्याता के पद जो है उन पर स्वीकृति मांगी गई है। तो उसमें 50% जो है पदोन्नति से 50% जो है वो सीधी भर्ती से भरे जाएंगे। तो 17,000 का हम लगभग आधा जो है वो मानकर रेशो चलते हैं, तो उसमें भी थोड़ा सा कम ज्यादा हो सकता है, तो 6,000 भी हो सकते हैं, 7,000 भी हो सकते हैं, ये तो मांगे गए हैं। तो एक तो ये ट्वीट चल रहा है। दूसरा अभी हमने देखा कि आलोक राज जी ने कहा है कि लोकसभा चुनाव आने वाले हैं और अगले महीने आचार संहिता लगने की संभावना है, आगामी एग्जाम जो है इलेक्शन के उपरांत ही कराना संभव हो पाएगा। तो यानी अभी जो है आचार संहिता लगने के कारण हमको जो है कि समय मिलने वाला है। समय कितना मिलने वाला है, आप ये मान लीजिए कि 5-6 महीने आपको मिलने वाले हैं। क्या 5-6 महीने में आज के लिए तैयारी अच्छी हो सकती है? इतने दिन पहले से भी तो मैं आपको कह रहा था, तो 6 महीने पहले आपने तैयारी की, 6 महीने और है। जब ओखली में सिर दे दियो तो मूसल से कभी नहीं डरना चाहिए, क्योंकि लगातार की गई मेहनत ही आपको सफलता तक ले जाती है। महात्मा बुद्ध, जिन्होंने 29 वर्ष की आयु में गृह त्याग किया था और 35 वर्ष की आयु में उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था, ऐसे बहुत सारे जो महान शिक्षाविद हुए हैं, दार्शनिक हुए हैं, उनकी आपने प्रेरक कहानियां सुनी होगी, जिन्होंने लगातार मेहनत की तब जाकर सफलताएं मिली है। देश की आजादी को भी उतने ही वर्ष लगे थे जितने उसको गुलाम होने में लगे थे। ये कथन भी आप लोगों ने किसी ना किसी महान दार्शनिक या शिक्षाविद से सुना होगा। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि अभी हमारे पास में टारगेट 2024 सरकारी नौकरी जो रखा गया है, इसके लिए हमारी क्या योजना होनी चाहिए। सबसे पहले आप अपने आप पर आत्मविश्वास करें। सर आप भर्ती के बारे में तो बता ही नहीं रहे, सारी साथ में ही बातें करेंगे अपने, ठीक है। खुद आत्मविश्वास, खुद पर आत्मविश्वास रखें ताकि आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ा रहे। फिर बहुत सारी परीक्षाएं पहले पास की है, जब आपने 10वीं 12वीं ग्रेजुएशन पास की है तो ये भी कर जाएंगे। ऐसा नहीं है कि आपने कभी कोई परीक्षा पास ही नहीं की है। और ये भी है कि जो 12वीं में फेल हुआ वह भी आगे जाके आईपीएस बना है, तो हमारे पास में यह भी एक बहुत बड़ा मोटिवेशन है। फिर सहनशील बने, बस सबसे ज्यादा व्यक्ति के पास यह होनी चाहिए, कम बोलना, सहनशील रखना, यानी लोग उसके बारे में क्या कह रहे हैं उनका उनको तुरंत जवाब नहीं देना, चुपचाप जो है सहन करते जाओ, एक दिन आपको जो है अपने आप ही आपकी सफलता उस मुकाम तक ले जाएगी। तब यही लोग जो है आपके लिए धारणा जो है अलग बनाकर बैठ जाएंगे, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो भगवान के जो गीत होते हैं उनको भी डिसलाइक कर देते हैं, उनके ऊपर भी कमेंट कर देते हैं। तो आप तो एक मानव है और मानव जो है उसके लिए कोई ना कहे ऐसा हो ही नहीं सकता कि उसका जीवन जो है वो चुनौतियों से भरा हुआ है, ठीक है। फिर जो याद है वो दूसरों को जरूर सुनाए, जो आपने पढ़ा। अभी क्या होता है, हमने बहुत सारे कई हैं ऐसे विद्यार्थी जो तैयारी कर रहे हैं लेकिन उनको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा कि सर छह महीने हो गए तैयारी करते हुए, मुझे ये याद नहीं, मुझे ये याद नहीं। आपने जो पाठ पढ़ा है वो किसी को सुनाओ तो सही, आत्मविश्वास तभी आएगा। उसको लिख कर देखो। आज तो बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है, जो आपको याद हुआ यूट्यूब पे डाल दिया, जो चीजें पढ़ी यूट्यूब पे डाल दी, अपना एक अकाउंट भी बन जाता है, अपनी कुछ वीडियोस भी रह जाती है, यादें भी रह जाती है। कल को अपने बच्चों को उदाहरण भी तो देना पड़ेगा कि हमने इस तरह मेहनत की थी तब जाकर हम यहाँ पहुंचे हैं। पिता की कमाई को बर्बाद ना करे, जहां पैसा लगाया है वहां से हक लेना सीखे। भी जहां आप मेहनत कर रहे हैं उसका जब तक आपको फल ही नहीं मिल रहा है तो फिर उस मेहनत का फायदा क्या है। जहां पैसा लगाया उसकी मेहनत करें, जो किताब लाए उस पूरी किताब को पहले पढ़े, फिर दूसरी किताब लाए, जो कोर्स लिया उसको पूरा पढ़े, ऑफलाइन में एडमिशन लिया तो पूरी जब तक नौकरी ना मिले तब तक पढ़े। 3 महीने वही बहाना रहता है पानी का या किसी और का, घर में शादी का या फिर बीए की क्लासेस का, सबके रहेगा। बहानों को त्याग दीजिए, बहुत कुछ जीवन के अंदर हमें त्यागना पड़ेगा। माँ बाप से, माँ के हाथ के खाना हमें सबसे जो याद दिलाता है उसको त्यागना पड़ेगा, तभी जाकर आगे वाले 60 साल जो है हम अच्छे से जी पाएंगे। तो आइए, अभी कुछ क्लासेस ली गई थी जिसमें कला संस्कृति जो है आपको अपडेट जो क्लासेस है वो यूट्यूब GK Ashu sir पे ली गई थी, या जिस अभी चैनल पर आप देख रहे हैं वीडियो ashu gk trick पर आपने बहुत सारी देखी होगी। तो उसमें क्या है कि महिला SI के लिए भी क्लासेस थी, यहाँ पर ये जीके की नई क्लासेस जो है इतिहास, कला संस्कृति, भूगोल, वो लगभग जो है मैंने यहाँ पर बड़ा बड़ा आपको सारे टॉपिक्स करवा दिए हैं। फिर ये राजस्थान अध्ययन, जैसे आप किताब पढ़ते हैं भी 10वीं 12वीं की, वो भी क्लासेस यहाँ पर ली गई है। सिर्फ आपको जाकर प्ले लिस्ट में देखना, ये सब निःशुल्क क्लासेस हैं।
ठीक है, कुछ विद्यार्थी कहते हैं सर पशु परिचर के लिए आपने क्या किया, तो पशु परिचर के लिए पूरी की पूरी विज्ञान की क्लासेज आपको फ्री दे दी, पूरी की पूरी गणित की क्लासेज आपके लिए फ्री चल रही है, पूरा का पूरा जीके आपको पूरा करवा दिया, और जो है बी पार्ट है उसकी क्लासेज भी निःशुल्क चल रही है। ये रीट की क्लासेज यहाँ पर ली गई है। अब अपने बात करें कि शिक्षा विभाग में जो पद है, व्याख्याता भर्ती परीक्षा संभावित जो है छह हजार प्लस या 2nd grade आठ हजार प्लस, रीट जो है पच्चीस से तीस हजार, ये जो संभावित जो न्यूज चल रही है उसके आधार पर अपने मानते हैं कि इन पदों पर तो भर्ती होगी ही, और आपको तो एक पद चाहिए। आप ये ना देखें कि बीस हजार निकलेगी तो मेरा सिलेक्शन होगा, हमें जो चाहिए अपने बस उसके लिए कार्य करो ना, भीड़ कितनी हो हमें तो अपना लक्ष्य चाहिए ना। बहुत से ऐसी वैकेंसीज है जहां पर बहुत कम पद होते हैं और आवेदन बहुत ज्यादा होते हैं, जैसा आप अभी देखेंगे पशु परिचर में, फिर भी वहां लगते हैं। अब हमारे कुछ विद्यार्थी हैं जो Rajasthan Police के लिए जो बात कर रहे थे, तो वो कहेंगे कि सर अभी जो Rajasthan Police की भर्ती चल रही है, जो प्रक्रियाधीन है, जो हाई कोर्ट में है, उसका एग्जाम कब होगा? एग्जाम तभी होगा जब तक कोर्ट की सुनवाई नहीं होगी। जब तक वो सुनवाई नहीं होगी तब तक परीक्षा का फैसला नहीं लिया जा सकता। तो वो तो रह गई बात अलग हटकर, वो परीक्षा तो अलग है जो पिछली सीईटी की है। क्या सर अभी जो सीईटी जुलाई अगस्त में होने वाली है, जो कहा गया है आलोक राज जी के द्वारा, उसमें नई Police भर्ती देखने को मिलेगी, या जो अभी Police विभाग का बजट आने वाला है उसमें कौन कौन सी भर्तियां हमें देखने को मिलेगी, तो अपने उसके ऊपर भी बात कर लेते हैं। आगामी नई भर्ती Police के अंदर सब इंस्पेक्टर जो भर्ती है, क्योंकि पिछली जो है वो सबसे बड़ी भर्ती हुई थी आठ सौ उनसठ पदों पर, जो अभी ट्रेनिंग सेंटर में जो ट्रेनिंग कर रहे हैं, उसके अलावा कभी भी इतने पदों पर भर्ती बड़ी हुई नहीं, हमेशा यही चार सौ, पांच सौ, साढ़े तीन सौ, ढाई सौ यही पद रहे हैं। तो अभी जो सब इंस्पेक्टर भर्ती जो है नए जिले बनने के कारण एक बार दोबारा दो हज़ार चौबीस में दोबारा देखने को मिलेगी, चार सौ से पांच सौ के बीच नए पद आपके बीच आने वाले हैं। महिला SI जो एक हजार ही तय हुए थे और उन एक हजार की ही बजट में जब घोषणा हुई है सत्तर हजार की, तो उन्होंने मांगे अभी हमें किस विभाग में कितने पद देने हैं, तो Police विभाग के द्वारा ये एक खांचा बनाकर उनको भेजा गया है कि यहाँ पर महिला SI की भर्ती जो एक हजार गहलोत सरकार के समय से जो मांग चल रही है उसी पर आप तय पदों पर अगर घोषणा कर देते हैं तो जो लड़कियां हैं, जैसे आपने देखा होगा हेल्पलाइन डेस्क की जो महिला हेल्पलाइन डेस्क है उसके बारे में भी बजट में बात की गई थी। तो महिला जो अरे अपराध है, महिला या बाल अपराध जो है, उनके लिए जो महिला अनुसंधान अधिकारी की नियुक्ति की जाएगी जिसमें एक स्टार होगा, वो महिलाएं केवल वो एएसआई है। ये सब इंस्पेक्टर जहां आपके दो तारे होंगे। फिर RAC और RISF जो बिना सीईटी की है, बिना सीईटी के ये भी पिछले साल से ही मांग चल रही है और इसकी जो योग्यता है वो भी दसवीं पास है। तो अब आप कहेंगे ये RAC RISF क्या होता है? यह भी पार्ट जो है Rajasthan Police का ही है, Rajasthan Police का ही पार्ट है और इसके अंदर जो है जिला ना मिलकर क्या मिलती है, बटालियन मिलती है। लेकिन नवाचार होते हुए अभी वर्तमान में RAC के जो कांस्टेबल है उनको भी अरे जिला अरे जो थाने होते हैं वहां पर रखा जा रहा है, ट्रैफिक में उनको सहयोग में लाया जा रहा है, या जो अरे सुरक्षा के मापदंड है वहां पर इनको नियुक्त किया जा रहा है। आर RISF जो है औद्योगिक सुरक्षा बल के लिए राजस्थान में एक नई बटालियंस का गठन हुआ था, तो उसके पद जो है पैंतीस सौ पद जो पिछले चल रहे थे वही दो हजार पंद्रह सौ जो चल रहा था वही मांगा गया है। लेकिन अभी जो नया और उन्होंने भेजा है वो क्या भेजा है कि राजस्थान Police नई सीईटी पर, नई सीईटी पर आधारित, और इसमें जो योग्यता है नई सीईटी पर आधारित, इसमें जो योग्यता है वह बारहवीं पास है। योग्यता कितनी है? बारहवीं पास। जो अभी Police भर्ती है वो हो जाएगी तो नई सीईटी में दोबारा आएगी। तो नई सीईटी आपको पहले ये पेपर पास करना पड़ेगा, फिर उसके बाद फिजिकल पास करना पड़ेगा, फिर जाकर आप इस Police की तैयारी करोगे। तो अपने को पहले किसकी अच्छी तैयारी करनी है? सीईटी की। सीईटी के साथ अपने आप को जो है अरे शारीरिक फिट भी रखना है। अब ये बातें भी आपके लिए मैंने बता दी। अब हमारे पास में एक चीज आती है कि हम ऑफलाइन तैयारी करें, ऑनलाइन तैयारी करें या कैसे तैयारी करें। ये एक व्यक्ति का मत होता है। आज आपको कि सर मैं उस लड़की से शादी करूं या इस लड़की से शादी करूं, ये आपका व्यक्तिगत मत है। मैं ये वाला खाना खाऊं या ये वाला खाना खाऊं, क्या सर मेरे जो है गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम ना हो जाए, ये आपको तय करना है कि मुझे पहले कौन सी सब्जी खानी है, बाद में कौन सी सब्जी खानी है, मुझे किसके पास पढ़ना है, किसके पास नहीं पढ़ना है, ये सब आपका विवेक तय करता है। आप यूट्यूब पर देखते हैं, यूट्यूब पर पढ़ाना अलग चीज है, ऑफलाइन में पढ़ाना अलग चीज है। आप किसी के सामने खड़े होकर पढ़ाएं, उस ज्ञान को आप किसी से पूछें, एक विद्यार्थियों में आत्मविश्वास पैदा करें कि हाँ वो आए और वो जो है इस कैमरे के सामने बोले या अपने ज्ञान को वह लोगों के सामने बोले, तो उसका जब आत्मविश्वास आएगा, उसके अंदर एक जुनून पैदा होगा कि हाँ मैं ऐसा कर सकता हूं और ऐसा कर सकता हूं, अगर मैं कर सकता हूं तो फिर मैं भी कर सकता हूं। जो चीज मैं यहां पर बोल रहा हूं आप भी बोल सकते हैं, आप भी कर सकते हैं। आपको भी भगवान ने मेरा जैसा ही जीवन दिया है, बस कोशिश करनी है थोड़ी सी मेहनत करने की, ठीक है। तो मैंने आपको ये तो बता दिया, निःशुल्क क्लासेस भी बता दी। और अब हम बात करें ऑफलाइन क्लासेस की। ऑफलाइन क्लासेस में जो नए बैच है वो 12 फरवरी से शुरू होंगे, जिसके अंदर आप जो है शिक्षक भर्ती के सारे बैच हैं वो आ जाएंगे। 1stgrade फर्स्ट प्रथम प्रश्न पत्र, 2nd grade प्रथम प्रश्न पत्र, रीट के जो है दोनों अरे लेवल फर्स्ट और लेवल टू के बैचेस शुरू रहेंगे। आर्यावर्त कोचिंग गुजर की थड़ी, यहाँ पर आप जो है कॉल कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा ये जो है मेरे पर्सनल नंबर है, जहां पर सिर्फ आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। मैसेज का रिप्लाई कब मिलेगा वो जब भी समय मिलेगा तब, क्योंकि कल बहुत सारी शुभकामनाओं से भी मैसेज जो है बहुत ज्यादा हो गए थे, लेकिन फिर भी यहाँ पर कुछ आपके मैसेज मैं देख लूंगा, ठीक है। उसके अलावा जो महिला SI के बैच है या राजस्थान RAC RISF के, उसका शारीरिक मापदंड के अनुसार ही आपका एडमिशन लिया जाएगा। वहां आप जाइएगा, आपका वेट हो जाएगा, ठीक है। जो है आपकी हाइट है वो आप वहां पर चेक कर सकते हैं, तो उसके आधार पर आपको यहाँ पर एडमिशन ऑफलाइन में मिल जाएगा। फिर हमारे पास में ऑनलाइन, ऑनलाइन के अंदर जो है पंद्रह फरवरी से सभी बैच प्रारंभ है। और ये कहां पर है वो आपको हमेशा की भांति जहां पर रोजाना एक लाख से ज्यादा विद्यार्थी ऑनलाइन पढ़ते हैं राजस्थान में, और अभी छह लाख तीस हजार विद्यार्थी जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन पर पढ़ाई कर रहे हैं। तो राजस्थान में छह लाख तीस हजार, आप देख लीजिएगा प्ले स्टोर पर जाइएगा, तैयारी कर लो लिखोगे वहां पांच लाख प्लस आएगा, तो वो अब दस लाख होने पर ही दिखाई देगा। तो छह लाख तीस हजार पढ़ रहे हैं, एक लाख विद्यार्थी जो रोजाना तैयारी करते हैं, खुशी भी होती है कि हाँ ये विद्यार्थी जो है रोजाना पढ़ाई कर रहे हैं। और उनके लिए भी शिक्षक भर्तियों के सभी नए बैचेस हैं जो पंद्रह फरवरी से है, और अभी family batch, Vijay batch, R S PRE, Rajasthan police constable, sub inspector और महिला SI के नए बैच भी दोबारा शुरू हो रहे हैं। कोई जो रह गया वो पढ़ सकता है, बाकी आप यूट्यूब से पढ़े, आपकी इच्छा है, ये मेरा काम है, मुझे बताना है आप लोगों तक, तो ये मैंने आपको बताया है। कोई आपका भाई बंधु जो पढ़ना चाहता है वो पढ़ सकता है। राजस्थान के अंदर आप घर बैठे भी पढ़ सकते हैं, ऑफलाइन भी पढ़ सकते हैं, आप किताबों से भी पढ़ सकते हैं, ये आपका स्वविवेक कार्य करता है कि आपको पढ़ना कैसा है। लेकिन मेरा यही है कि जो पढ़ो, अगर यहां पैसा लगाया है तो बारह सौ इक्यावन लगाया तो बारह सौ इक्यावन का हक लेना है कि हाँ स्कूल व्याख्याता प्रथम प्रश्न पत्र में जितना इस बैच में कराया गया वो आपको याद होना चाहिए। ऐसा नहीं कि कोर्स ले लिया, कॉपी में लिख लिया, बस नोट्स बना लिए। नोट्स आपके तभी काम आएंगे जब वो आपको याद होंगे, वरना वो नोट्स किताबों में पहले भी थे, आज भी हैं और आगे भी रहेंगे। जो भी पढ़ो उसको सुनाओ, मम्मी को, पापा को, भाई को, बहन को, सोना बाबू को, वाइफ को, किसी को भी सुनाइएगा और सुनहरा भविष्य जो है आपका वो तय कीजिएगा। वर्ष दो हज़ार चौबीस में कोई बिना नौकरी लागे रह गया तो ध्यान रखना। और एक चीज आप है ना, अगर टेलीग्राम पर जानकारी लेना चाहें तो ashu gk trick Telegram channel जो है वहां पर आप ज्वाइन हो जाइएगा, आपको नई अपडेट मिलती रहेगी। धन्यवाद, आदाब, सत श्री अकाल, वड़कम, जय श्री राम, जय हिंद, जय भारत।